Hello guys, welcome to my YouTube channel. So आज अपन चेस्ट इंजरी पढ़ने वाले हैं, उसके अंदर मैं तीन टॉपिक आपको बताऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, शुरू करते हैं topic.
Hello guys, welcome to my YouTube channel. सबसे आप पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके बाद राइट साइड में बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स मिले आपको सबसे पहले।
Hello guys, welcome to my YouTube channel. So आज अपन पढ़ने वाले हैं respiratory system का नेक्स्ट टॉपिक चेस्ट इंजरीज। बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी क्वेश्चन आते हैं इससे। तो चेस्ट इंजरी के अंदर बात करेंगे इंट्रोडक्शन। फर्स्ट इंट्रोडक्शन में देखते हैं कि ब्लंट ट्रॉमा, अगर चेस्ट के अंदर इंजरी हुई है, किसका रीजन क्या है इसका, ब्लंट ट्रॉमा। तो ब्लंट ट्रॉमा से क्या हो सकता है, वो लीड क्या कर सकता है आगे जाके, न्यूमोथोरैक्स, और लीड कर सकता है pulmonary contusion. Pulmonary contusion के अंदर क्या होता है, इंटरस्टिशियल ब्लीडिंग होती है। इंटरस्टिशियल ब्लीडिंग के अंदर क्या होता है, जो टिश्यूज होते हैं उसके सेल्स होते हैं, दो सेल्स है उसके बीच में जो स्पेस होता है वहां पे ब्लीडिंग अगर होती है तो अपन क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल ब्लीडिंग या फिर pulmonary contusion. तो ब्लंट ट्रॉमा जो होता है वो किसको लीड कर सकता है, न्यूमोथोरेक्स को और pulmonary contusion को, अगर कौन सी इंजरी हुई है, अपने चेस्ट इंजरी हुई है। नेक्स्ट बात करते हैं अपन, ये अपन देख रहे हैं rib fracture में टॉपिक क्या है चेस्ट इंजरी का, rib fracture. Rib fracture, chest injury का rib fracture का इंट्रोडक्शन हो गया है। ब्लंट ट्रॉमा का न्यूमोथोरेक्स और pulmonary contusion ये लीड कर सकता है। सेकंड अपन देखते हैं पेन। इसके अंदर क्या होता है, चेस्ट पेन होता है। कब बढ़ जाएगा वो, विथ मूवमेंट या फिर स्प्लिंटिंग। मूव, पेशेंट मूव करेगा तो उसके साथ में चेस्ट पेन बढ़ेगा, क्योंकि क्या है डिजीज का नाम क्या है, rib fracture. प्रॉब्लम क्या है, rib fracture. सेकंड बात करते हैं स्प्लिंटिंग। स्प्लिंटिंग का मतलब जब चेस्ट पेन होता है तो पेशेंट को अगर फ्रैक्चर हुआ है रिब के अंदर तो वो क्या करेगा, चेस्ट को होल्ड करके रखेगा, स्प्लिंट करके रखेगा, इमोबिलाइज करके रखेगा, तब भी क्या होगा, चेस्ट पेन अराइज होगा। ये दोनों चीजें क्या करते हैं, मूवमेंट और स्प्लिंटिंग क्या करते हैं, वेंटिलेशन को कम करते हैं। जब आप स्प्लिंट कर लेते हो, चेस्ट को पकड़ के इमोबिलाइज कर लेते हो तो क्या हो गया, आप चेस्ट वॉल क्या हो गया, एक्सपांड नहीं कर पाती, तो वेंटिलेशन जो है, वेंटिलेशन जो है कम होगा। नेक्स्ट सिक्रेशन जो है वो क्लियर आउट नहीं हो पाएंगे, वेंटिलेशन कम होगा, सिक्रेशन क्लियर आउट नहीं हो पाएंगे। कब, जब पेन हो रहा है इंस्पिरेशन के साथ में, या फिर पेन सॉरी पेन हो रहा है मूवमेंट के साथ में, या फिर क्या हो रहा है, पेशेंट क्या कर रहा है, इमोबिलाइज कर रहा है या फिर स्प्लिंटिंग कर रहा है, तो ये दोनों चीजें तब अराइज होगी। अब बात कर लेते हैं, ये हो गया आपका rib fracture का इंट्रोडक्शन। क्या कि ब्लंट ट्रॉमा है rib fracture एक तरह का, जिसके अंदर क्या लीड कर सकता है, न्यूमोथोरेक्स और pulmonary contusion, और पेन हो, पेन विथ मूवमेंट है, और क्या होगा, स्प्लिंटिंग के साथ भी क्या होगा, पेन अराइज होगा। नेक्स्ट बात करते हैं rib fracture का असेसमेंट, कैसे असेस करोगे किसको, rib fracture. बात करते हैं इसके अंदर पेन होगा विथ इंस्पिरेशन, कैसे पता चलेगा इंस्पिरेशन के साथ पेन होगा, या जहां पे इंजरी है, साइट ऑफ इंजरी, वहां पे क्या होगा, टेंडरनेस फील होगा, या टेंडरनेस को क्या बोलते हैं, फीलिंग ऑफ डिस्कम्फर्ट, वहां पे फील होगा at the site of injury, जहां पे आपका फ्रैक्चर हुआ है। सेकंड बात करते हैं इसका जो रेस्पिरेशन होगा, रेस्पिरेशन होगा rib fracture वाले पेशेंट्स में, तो आप असेस करोगे उसका रेस्पिरेशन जो होगा वो क्या होगा, डीप होगा, क्या बोलेंगे, शैलो होगा।
थर्ड बात करते हैं सेल्फ स्प्लिंट। पेशेंट क्या करेगा अपना सेल्फ स्प्लिंट, मतलब मैं बताया पेशेंट क्या करेगा, चेस्ट वॉल को होल्ड करके रखेगा अपने चेस्ट को, मतलब इमोबिलाइज करने के लिए क्या करेगा, सेल्फ स्प्लिंट करेगा। नेक्स्ट बात करते हैं उसके अंदर जो एक्सरे होगा, एक्सरे अगर करेंगे तो उसमें क्या आएगा, फ्रैक्चर दिखाई देगा। एक्सरे जो होगा उसके अंदर क्या दिखेगा आपको, फ्रैक्चर दिखेगा। ये सारा क्या हो गया उसका असेसमेंट हो गया किसका, rib fracture का। नेक्स्ट बात करते हैं अपन उसके ट्रीटमेंट की बात करते हैं। ट्रीटमेंट जो है इसका रीयूनाइट, रीयूनाइट का मतलब क्या होता है कि अगर rib fracture हुआ है तो रिब अपने आप वापस बन जाती है, तो उसको क्या बोलते हैं, स्पॉन्टेनियस हीलिंग जो होती है, स्पॉन्टेनियस हीलिंग हो जाती है, रीयूनाइट हो जाता है, तो नेसेसरी नहीं है कोई सर्जिकल। नेक्स्ट बात करते हैं इसका जो पेशेंट की पोजीशन है बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लाइंट की पोजीशन, क्लाइंट की पोजीशन क्या रखनी है इसमें, फाउलर पोजीशन रखनी है, एलिवेट करके रखना है। थर्ड जो पोजीशन, थर्ड जो चीज़ें है इंपॉर्टेंट है इंटरवेंशन के अंदर क्या है, उसको जो पेशेंट को अगर पेन हो रहा है, पेन देखते हैं अपन, पेन हो रहा है तो उसी के अकॉर्डिंग उसका ट्रीटमेंट है। तो क्या देंगे इसमें, एनाल्जेसिक देंगे पेशेंट को। अगर एनाल्जेसिक देंगे और सीवियर पेन है तो उसमें देंगे इंटरकोस्टल नर्व ब्लॉक। क्या देंगे अगर सीवियर पेन है तो इंटरकोस्टल नर्व ब्लॉक। अगर माइल्ड पेन है, माइल्ड से मॉडरेट है तो उसके अंदर देंगे अपन एनाल्जेसिक देंगे। तो वो एनाल्जेसिक क्या करेगी, वेंटिलेशन को बढ़ा देगी। चेस्ट पेन के साथ में वेंटिलेशन प्रॉब्लम हो रही थी तो वेंटिलेशन इंप्रूव कर देगी और पेशेंट का जो रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस है उसको भी कम कर देगी। कौन सी, एनाल्जेसिक, किसके लिए दे रहे हैं, पेन के लिए। फोर्थ बात करते हैं सेल्फ स्प्लिंट। देखो इसका असेसमेंट में भी सेल्फ स्प्लिंट देखा आपने, इंटरवेंशन में सेल्फ स्प्लिंट देखा। सेल्फ स्प्लिंट मतलब मैंने बताया इमोबिलाइज करके रखता है, तो आपने देखा जब असेस करा था तो आपने देखा पेशेंट इमोबिलाइज करके रखा है क्योंकि उसके rib fracture हुआ है। अब जब ट्रीटमेंट दे रहे हैं तो ट्रीटमेंट का काम भी क्या हो गया, फ्रैक्चर के अंदर इमोबिलाइज करना, तो उसमें भी क्या गया, सेल्फ स्प्लिंट। I hope यहाँ तक क्लियर हुआ आपको। अब पढ़ते हैं next topic. So guys next अब बात करते हैं अपन rib fracture के बाद में flail chest, जो भी क्या है चेस्ट इंजरी है। उसके बाद इसके अंदर अपन बात करते हैं पहले इसका इंट्रोडक्शन। Flail chest का इंट्रोडक्शन में बात करते हैं। सेम rib fracture की तरह ब्लंट है पर एसोसिएट किसके साथ है, एक्सीडेंट के साथ। क्या है, ब्लंट है, ब्लंट इंजरी है और शार्प नहीं है, मतलब ब्लंट है, और ब्लंट मतलब ये, शार्प मतलब नाइफ की तरह, विथ एक्सीडेंट, एक्सीडेंट के साथ एसोसिएटेड है। तो ये क्या कर सकती है, लीड किसको कर सकती है, वो कर हीमोथोरेक्स को, वो कर रहा था न्यूमोथोरेक्स को, Pulmonary contusion को, ये कर रहा है हीमोथोरेक्स को और क्या rib fracture को। अगर इंजरी होगी, ब्लंट इंजरी होगी तो क्या कर सके, लीड ऑब्वियसली किसको लीड कर सकता है, rib fracture को। और ब्लीडिंग वगैरह होती है वो लंग्स में चल जाती है तो क्या थोरेक्स से कैविटी के अंदर उसको क्या बोलते हैं, हीमोथोरेक्स। सेकंड बात करते हैं लूज सेगमेंट। जो चेस्ट वॉल के जो लूज सेगमेंट है इंजरी के वक्त में हुए हैं वो क्या कर सकते हैं, जो एक्सपांशन है चेस्ट वॉल एक्सपांशन और चेस्ट वॉल कॉन्ट्रैक्शन, ये दोनों को क्या कर सकते हैं, अपोज करते हैं, इसको अपोज करते हैं या डिफिकल्ट बनाते हैं, एक्सपांशन नहीं होने देते, कॉन्ट्रैक्शन नहीं होने देते चेस्ट वॉल का। कौन से सेगमेंट जो इंजरी के वक्त में टूट के गिर गए, किसके टूट, टूटे हुए हैं, किसके इंजर्ड हो गए, चेस्ट वॉल के सेगमेंट्स।
तो इसको क्या बोलते हैं, अपोज करना या डिफिकल्ट करना किसी मूवमेंट को, एक्सपांशन हो गया या कॉन्ट्रैक्शन हो गया तो उसको बोलते हैं पैराडॉक्सिकल। तो सेम इसके अंदर असेसमेंट की जब बात करते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर जो इंस्पिरेशन, जो, अ, रेस्पिरेशन होता है, क्या बोलते हैं उसको, पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन। दो चीजें इंपॉर्टेंट है, बहुत एग्जाम में आता है। पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन के साथ दो इंपॉर्टेंट है। जब इंस्पिरेशन होता है तो मूवमेंट क्या होता है, इनवर्ड मूवमेंट होता है चेस्ट वॉल का, और दूसरा अगर, अ, एक्सपिरेशन होता है तो उसमें क्या होता है, आउटवर्ड मूवमेंट। तो आई से आई याद रखो, इनवर्ड मूवमेंट होता है कब, इंस्पिरेशन में, एक्सपिरेशन के वक्त में क्या होता है, आउटवर्ड मूवमेंट होता है, उसको क्या बोलते हैं, कंबाइंड पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन। पैराडॉक्सिकल मतलब उल्टा, नॉर्मली, अ, इंस्पिरेशन के बाद आउटवर्ड मूवमेंट होना चाहिए, पर क्या हो रहा है, इनवर्ड, तो उल्टा है, इसलिए अपोजिट है, तो इसको बोलते हैं पैराडॉक्सिकल इस टर्म को। सेकंड बात करते हैं अपन सीवियर चेस्ट पेन। इसके अंदर पेन क्या है, सीवियर चेस्ट पेन है, ये भी इंपॉर्टेंट है। थर्ड बात करते हैं डिज्निया है। डिज्निया के अंदर मतलब रेस्पिरेशन ऑक्सीजन क्या है, कम, हाइपोक्सिया का पेशेंट तो हाइपोक्सिया होगा, तो उसके अंदर क्या, अगर ब्लीडिंग होती है तो क्या होगा, बीपी कम होगा और हार्ट रेट बढ़ेगी। हाइपोक्सिया के अंदर क्या होता है, सेचुरेशन, अ, ऑक्सीजन कम होती है तो हार्ट रेट बढ़ती है, हार्ट रेट बढ़ती है साथ में क्या होता है, टेकिपनिया होता है, तो पेशेंट को क्या होगा, टेकिकार्डिया है, टेकिपनिया होगा और बीपी क्या होगा, कम होगा, हाइपोटेंशन होगा। और जो रेस्पिरेशन है वो क्या होगा, शैलो होगा, डीप होगा, ब्रीदिंग क्या होगी, डीप होगी। सॉरी, अ, शैलो के अंदर क्या होगा, पेशेंट को डीप ब्रीथ नहीं हो पाएगी, रेस्पिरेशन क्या होगा, शैलो होगा, डीप ब्रीथ नहीं हो पाएगी इंजरी के कारण, क्योंकि एक्सपांशन नहीं होगा, कॉन्ट्रैक्शन में नहीं होगा। फोर्थ बात करते हैं ब्रीथ साउंड। जो ब्रीदिंग साउंड है वो डिमिनिश्ड आएगी, डिमिनिश मतलब कम आएगी। ब्रीदिंग साउंड अपन चेक करेंगे, असेस करेंगे तो क्या होगा, आपको ब्रीदिंग साउंड कम मिलेगी, डिमिनिश्ड मिलेगी। ये सब का सेम ऑलमोस्ट जैसे असेसमेंट किया उसी का सेम ट्रीटमेंट आएगा। ये ट्रीटमेंट याद रखना, नेक्स्ट मैं pulmonary contusion पढ़ाऊंगा, उसके अंदर भी ट्रीटमेंट सेम है। पोजीशन मैंने बताया बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन है, फाउलर पोजीशन जो है, फाउलर पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। जितने भी चेस्ट इंजरी है सबके अंदर जो पोजीशन देते हैं फाउलर पोजीशन देते हैं। सेकंड बात करते हैं जो ऑक्सीजन होगी अपन ड्राई नहीं देंगे, क्या कौन सी देंगे, ह्यूमिडिफाइड ऑक्सीजन देंगे। थर्ड बात करते हैं इसके अंदर क्या होता है, जब भी आपको लगे कि पल्मोनरी कॉम्प्लिकेशन अराइज होने वाली है पेशेंट के अंदर तो उसको बोलना है, इंट-, उसका इंटरवेंशन के अंदर डीप ब्रीदिंग एंड कफिंग बहुत इंपॉर्टेंट होगा। पोस्ट ऑपरेटिव क्लाइंट जिसके अंदर पल्मोनरी सर्जरीज हुई है, कोई लंग कोई सर्जरी हुई है या पल्मोनरी कॉम्प्लिकेशन अराइज होने के चांसेस है, उनमें भी आपको डीप ब्रीदिंग कफिंग क्या करना है, प्रमोट करना है इंटरवेंशन में, बहुत इंपॉर्टेंट है। फोर्थ बात करते हैं जितना भी पेन वगैरह हो रहा है पेशेंट को, सीवियर चेस्ट पेन है, उसके लिए क्या करेंगे अपन, एनाल्जेसिक्स देंगे। फिफ्थ बात करते हैं पेशेंट को क्या है, डिसेचुरेट हो रहा है पेशेंट को, डिस्ट्रेस है, डिस्निया हो रहा है, तो उसके अंदर क्या करेंगे, उसको बेड रेस्ट के लिए बोलेंगे और उसकी जो एक्टिविटीज है ज्यादा एक्टिविटी नहीं करने देंगे, ताकि क्योंकि क्या होगा ऑक्सीजन डिमांड बढ़ जाएगी, इसलिए क्या करेंगे, लिमिट करेंगे उसको। सिक्स बात करते हैं अगर पेशेंट के अंदर सीवियर flail chest है या फिर रेस्पिरेटरी फेलियर है या पेशेंट शॉक के अंदर है, तो इन कंडीशंस के अंदर क्या कहेंगे, पेशेंट को इंटूबेट करेंगे। इंटूबेशन के अंदर क्या करेंगे, mechanical ventilation with PEEP patient को, क्योंकि एल्वियोलर कोलैप्स होने के चांसेस भी होते हैं, तो मैकेनिकल वेंटिलेशन विद पीप क्या करेंगे, पेशेंट को देंगे। तो ये सारी कंडीशंस, ये क्या है, सारे जो असेसमेंट देखे उसी के रिगार्डिंग जो जो प्रॉब्लम आपको अराइज दिख रही है उन उनका ट्रीटमेंट है।
जो जो चीज़ें हैं इसमें इंपॉर्टेंट है फाउलर पोजीशन, और पेशेंट को क्या देंगे अपन, deep breathing and coughing promote करना है। और इसके अंदर असेसमेंट में क्या इंपॉर्टेंट है, पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन। तो यहाँ तक हो गया आपका flail chest. अब नेक्स्ट पढ़ते हैं Pulmonary contusion. जब बात कर लेते हैं Pulmonary contusion की, नेक्स्ट flail chest के बाद इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। इंट्रोडक्शन के अंदर पहले देखते हैं इंटरस्टिशियल हेमरेज होता है। इंटरस्टिशियल हेमरेज मैंने बताया आपको, टिश्यूज के अंदर जो सेल्स होते हैं उसके बीच का जो स्पेस होता है उसको बोलते हैं इंटरस्टिशियल स्पेस। उसके अंदर अगर ब्लीडिंग हो गई तो क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल हेमरेज। ये इंटरस्टिशियल हेमरेज एसोसिएट कर सकते हैं, लीड कर सकता है किसके साथ, इंटर एल्वियोलर, एल्वियोलर के अंदर अगर हेमरेज होता है उसके अंदर नेक्स्ट क्या हो जाएगा कि पेशेंट को फिर ये प्रॉब्लम होने से लंग कंप्लायंस, पेशेंट के जो लंग कंप्लायंस है वो क्या कर सकते हैं, कम, कम हो सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं Pulmonary contusion. Contusion से याद रखो आप कि यार कहीं ना कहीं टिश्यूज के अंदर सेल्स के बीच में कहाँ ब्लीडिंग हो रही है, Pulmonary contusion. तो उसका मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन क्या हो गया, एआरडीएस। क्या हो गया मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन, एआरडीएस, बहुत पूछा जाता है। थर्ड बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं असेसमेंट की, कैसे पता चलेगा कि ये Pulmonary contusion है। Pulmonary contusion अगर हो रहा है, आपको ब्लीडिंग हो रही है पेशेंट को, तो क्या हो सकता है, पेशेंट को डिस्निया होगा क्योंकि लंग कंप्लायंस कम हो रहे हैं। डिस्निया हो रहा है वो किस वजह से भी हो सकता है कि उसके अंदर जो है ब्लड के अंदर क्या है, ऑक्सीजन कम है, तो उस कंडीशन को क्या बोलते हैं, हाइपोक्सीमिया। हाइपोक्सिया मतलब टिश्यूज में कम है, हाइपोक्सीमिया का मतलब ब्लड के अंदर कम है। नेक्स्ट बात करते हैं स्पुटम के साथ में ब्लड आ सकता है, उस कंडीशन को बोलते हैं हिमोप्टाइसिस बोलते हैं, ब्लड हो गया विथ स्पुटम के साथ में। नेक्स्ट बात करते हैं जब ये हाइपोक्सीमिया हो रहा है तो पेशेंट के अंदर क्या हो सकता है, ब्रोंकियल सिक्रेशन है, ब्रोंकियल सिक्रेशन भी बहुत ज्यादा हो सकते हैं, ब्रोंकियल सिक्रेशन बड़े हो सकते हैं, जिसके कारण जो ब्रीदिंग साउंड है वो भी क्या पेशेंट के अंदर कम आएगी, ब्रीदिंग साउंड भी क्या आएगी पेशेंट के, कम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं ब्लीडिंग के वजह से इंटरस्टिशियल हेमरेज हो रहा है, ब्लीडिंग हो रही है, उसके अंदर से फ्लूइड आ रहा है, तो उसके अंदर क्या होगा, जो लंग के अंदर जो साउंड आ रही है आप असेसमेंट के वक्त में पेशेंट को क्या सा-, क्या साउंड सुनाई देगी, पेशेंट के अंदर क्या साउंड सुनाई देगी, क्रैकल्स या विजेस सुनाई देंगे, क्योंकि क्या हो गया, हेमरेज हो रहा है लंग्स के अंदर। तो ये सारी कंडीशंस आपको असेसमेंट के अंदर ये चीजें दिख सकती है। इसके अंदर इंपॉर्टेंट क्या है, पेशेंट के अंदर डिस्निया होता है, हाइपोक्सेमिया होता है, ब्रोंकियल सिक्रेशन बढ़ते हैं, ये सारी चीजें है, या फिर डिक्रीज ब्रीदिंग साउंड। अगर पूछो तो मैं क्या होगा इसके अंदर ब्रीदिंग साउंड इंपॉर्टेंट है, एक क्या इंपॉर्टेंट है, क्रैकल्स एंड विजेस, किसके अंदर, Pulmonary contusion के अंदर। इसका अस-, जो इंटरवेंशन है सेम है flail chest में जैसे मैंने बताया, या फिर अदर मैंने, अ, चेस्ट डिजीज में बताया, एग्जैक्ट सेम है। क्या करना है आपने, जितने भी इंजरीज हो रही है इसमें क्या करना है आपने, एयरवे जो है उसका पेटेंट करना है, वेंटिलेशन देखना है पेशेंट का। दूसरा मैंने बताया आपको कि फाउलर पोजीशन, जितनी भी चेस्ट इंजरीज है वहां पे सब में इंपॉर्टेंट है क्या, फाउलर पोजीशन देना। थर्ड बात करना, ऑक्सीजन कमी है, डिमांड ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते, इसलिए पेशेंट को बेड रेस्ट देना है। फोर्थ बात करते हैं, अगर रिक्वायर्ड होता है, सीवियर केसेस होते हैं, उसके अंदर आप मैकेनिकल वेंटिलेशन विथ पीप को ध्यान में रखते हुए उसको दे सकते हो। I hope guys आपको तीनों टॉपिक यहाँ तक क्लियर हो। अगर यहाँ तक आपको समझ में आया तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।